नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। गुरुवार का दिन ज्ञान का, संतान का कारक देवगुरु बृहस्पति का दिन है। मान्यता है कि बृहस्पतिवार के दिन कुछ विशेष कार्य नहीं करना चाहिए, एक ऐसी वस्तु जिसको भूलकर भी नहीं खाना चाहिए। कुंडली में अगर गुरु के कारण संतान की आपको कमी महसूस हो रही हो, संतान नहीं हो पा रहा हो, धन की परेशानी हो, और इसके विपरीत अगर गुरुवार के दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जो आप कर लेते हैं तो फिर देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद भी नहीं मिलता। इसलिए कुछ खास काम जो नहीं करना चाहिए, कुछ खास चीज़ें जो नहीं खानी चाहिए, आइए जानते हैं। पहली चीज़ कि गुरुवार के दिन महिलाओं को अपना सिर नहीं धोना चाहिए, ना ही बाल कटवाना चाहिए, इससे आपका गुरु कमज़ोर होता है। पति और संतान के कारक खासकर महिलाओं के लिए उनकी उन्नति रुक जाती है। गुरुवार के दिन दाढ़ी भी नहीं बनवाना चाहिए, नाखून भी नहीं कटवाना चाहिए। शास्त्रों में कहा गया है ऐसा करने से आयु कम होती है। देवगुरु बृहस्पतिवार का दिन है केला। केला विशेष उनको प्रिय है और उनकी विशेष वस्तु है, तो गुरुवार के दिन केले का फल बिल्कुल भी ना खाएं। हाँ, इस दिन आप पूजा करें केले के वृक्ष की, पीले कपड़े पहने, घर घर को धोने या पोछा लगाने से बचिए, घर में धर्म कार्य कीजिए। दाम्पत्य जीवन में अगर परेशानी हो तो गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की जड़ में जल अर्पित करें, जल में एक चुटकी हल्दी डालकर शुद्ध घी का दिया जलाएं, ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः का जप करें एक सौ आठ बार तो राहत मिलेगी। गुरुवार के दिन कुछ चीज़ों का दान आप कर सकते हैं अगर आपका गुरु कमज़ोर हो तो, या फिर आपका गुरु दूषित हो तब। जैसे कि उनको सबसे प्रिय है पीला रंग, तो आप केले का दान कर सकते हैं, पीले कलर का है। चने की दाल का दान कर सकते हैं, हल्दी का प्रयोग हो सकता है। लेकिन याद रखिए आपका गुरु अगर मजबूत हो तो दान मत कीजिएगा, वरना आपका गुरु का प्रभाव नष्ट हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो गुरुवार के दिन मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज ये सब नहीं खाना चाहिए, दुर्भाग्य आता है जीवन में। हमेशा ही इस बात का ध्यान रखिएगा। पिता, गुरु, साधु, संत इनका प्रतिनिधित्व बृहस्पति करते हैं, तो कभी इनका अपमान ना करें। गुरुवार के दिन खिचड़ी ना तो बनाएं ना तो खाएं, यानी चावल दाल मिक्स करके नहीं बनाना है और ना ही खाना है। और इसके साथ ही कपड़े भी नहीं धोने चाहिए गुरुवार के दिन। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए, तो भगवान सूर्य के उदय होने से पहले उठ जाए, स्नान वगैरह करके भगवान श्री हरि के सामने घी का दिया जलाएं, उनको केसर या हल्दी से तिलक कर खुद अपने माथे पर लगाएं। पीली चीज़ों का दान तभी करें जब आपका गुरु कष्ट दे रहा हो। संभव हो तो इस दिन सात्विक भोजन करें और जीवन में ढेर सारी खुशियों को पाने के लिए ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः, ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः इस मंत्र का जितना ज़्यादा हो जप करते रहें। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।